तो हेलो गाइस, तो आज का टॉपिक है एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट। तो गाइस एक बार देख लेते हैं ये पेपर में आएंगे कैसे। तो सपोज मान लो अगर क्या होता है, अगर एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट दोनों साथ में आते हैं तो अपने पांच नंबर में आएंगे। अगर क्या होता है बाई चांस अगर सिंगल सिंगल में आ जाते हैं, मतलब अकेले आ जाएंगे तो अपने दो मार्क्स में पूछ लेते हैं। तो गाइस टॉपिक तो इंपॉर्टेंट है, आएगा ही आएगा, ठीक है। तो गाइस हम देखते हैं एगोनिस्ट क्या होते हैं। हम बोल सकते हैं एगोनिस्ट वह ड्रग होते हैं या वह सब्सटेंस होते हैं जो रिसेप्टर के साथ बाइंड करके रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देते हैं और जो अपना फार्माकोलॉजिकल जो रिस्पॉन्स है ना उसे दे देते हैं, तो उसे हम बोलते हैं एगोनिस्ट। क्या बोलते हैं गाइस? एगोनिस्ट। तो जैसे ये देखो इसमें क्या होता है, जो एगोनिस्ट क्या होते हैं, जो ड्रग और रिसेप्टर को बाइंड करके रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देते हैं और जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है ना, या हम बोल सकते हैं एक्शन है, वो दे देते हैं, उसी को हम बोलते हैं एगोनिस्ट, ठीक है। जैसे देखो जो ड्रग है और रिसेप्टर को बाइंड कर दिया, देन बाइंड करने के बाद क्या करते हैं, रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देते हैं और रिसेप्टर एक्टिवेट करने के बाद अब जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है या एक्शन है दे देते हैं, तो उसी को बोलते हैं एगोनिस्ट, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट हमारे पास है इसके टाइप्स। तो गाइस ये तीन तरह के होते हैं, फुल एगोनिस्ट, पार्शियल एगोनिस्ट और इनवर्स एगोनिस्ट। तो फुल एगोनिस्ट कौन से होते हैं, जो हाई एफिकेसी देते हैं, ठीक है। जैसे देखो हाई एफिकेसी क्या होता है, मतलब जैसे देखो मैं एग्जांपल देता हूँ। तो जैसे देखो अपने पास क्या रिसेप्टर है, ये रिसेप्टर है, ये दो अपने पास ड्रग हैं। अगर क्या होता है ये जो ड्रग है इसकी जगह, ठीक है, ये ये ड्रग है ना, ये अपना स्मॉल वाला ड्रग है, यहाँ जाके बाइंड करता है, यहाँ बोल सकते हैं अटैच करता है, तो इसकी जो एफिकेसी क्या होगी, लो होगी, ठीक है। एफिकेसी क्या होगी इसकी, लो होगी। अगर क्या होता है ये जो ड्रग है यहाँ पर जाके बाइंड करेगा, ठीक है, देन क्या होगी, जो इसकी एफिकेसी क्या होगी, हाई होगी, ठीक है। इसी तरह क्या है जो अपना फुल एगोनिस्ट है उसमें जो एफिकेसी क्या हो रही है इसकी हाई हो रही है और रिस्पॉन्स भी क्या हो जाएगा, हाई देगा, ठीक है। रिस्पॉन्स भी क्या देगा, अपना फुल देगा, अच्छा देगा। तो पार्शियल एगोनिस्ट में क्या होता है, जो इसकी एफिकेसी लो होती है, जो इसका रिस्पॉन्स भी लो होगा। जैसे देखो इसमें क्या होता था, जैसे देखो ये अपने पास रिसेप्टर है, ये ड्रग है, ठीक है, स्मॉल ड्रग है ना, ये जाके यहाँ पे जाके अटैच होगा ना, तो क्या होगा, जो जिसकी एफिकेसी होगी ना लो होगी और जो उसका रिस्पॉन्स भी लो होगा, ठीक है। एक जनरल एग्जांपल लेते हैं, जैसे देखो तो सपोज मान लो ना ये हमारे पास क्या है, रिसेप्टर है, जो पेन है हमारा क्या है, रिसेप्टर है, और जो कैप है हमारा क्या है, ड्रग है, ठीक है। हमने क्या कर दिया, इसको अटैच करवा दिया। अटैच करने का मतलब ये है जो इसकी एफिकेसी क्या है हमने हाई कर दी ना, अच्छी तरह अटैच करवाने का मतलब ये है जो इसकी एफिकेसी क्या है, हाई है, ठीक है। जो एफिकेसी हाई होगी देन क्या होगा, जो उसका रिस्पॉन्स होगा ना, ये गिर नहीं रहा ना, तो उसका जो रिस्पॉन्स है फुल होगा। और पार्शियल में देखें तो जो एफिकेसी क्या होती है, लो है, ठीक है। तो लो करने का मतलब ये है जिसको जिसको अटैच करवाया ना हमने पार्शियली में करवाया, ठीक है, ऐसे, ठीक है। देन क्या करेंगे, जो उसका रिस्पॉन्स होगा लो होगा, ठीक है। जो इसका रिस्पॉन्स क्या हुआ, लो हुआ ना, तो ये भी सिंपल सी एग्जाम्पल होगी। तो थर्ड हमारे पास है इनवर्स एगोनिस्ट। तो इनवर्स एगोनिस्ट में क्या होता है, जिसका रिस्पॉन्स होता है ऑपोजिट होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल हमारे पास हो गया हीरोटोइन हो गया, मिथाडोन हो गया, मॉर्फिन हो गया। तो नेक्स्ट हमारे पास है रिसेप्टर। तो गाइस रिसेप्टर क्या होते हैं?
ये एक तरह के हम बोल सकते हैं बाइंडिंग साइट होती है जहाँ पे जो ड्रग है अटैच करके जो अपना रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देते हैं और हमें क्या होता है फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है या हम बोल सकते हैं एक्शन है, मिल जाता है, ठीक है। और क्या होता है, ये बेस होता है किसके ऊपर, लॉक की मैकेनिज्म के ऊपर, ठीक है। इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। जैसे देखो हमने एग्जाम्पल लिया है, ये ये हमारे पास क्या रिसेप्टर है, ये ड्रग है, ठीक है। और ये हमारे पास क्या बाइंडिंग साइट है जहाँ पे जो ड्रग होगा बाइंड करेगा, बाइंड करके जो अपना एक्शन है दे देगा, ठीक है। इसी तरह क्या ये रिसेप्टर है जो ड्रग आता है, ठीक है। जो रिसेप्टर और ड्रग है मिल के बाइंड होंगे, दैट जो अपना एक्शन है हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो इसकी जनरल एग्जांपल लेते हैं। सपोज मान लो ना, ये जैसे ये देखो, ये हमारे पास क्या है, ये पेन है, ये हमारा क्या रिसेप्टर है और ये ड्रग है, ठीक है। बाइंड होके जो अपना एक्शन दे देते हैं। बट क्या होता है, एक पर्टिकुलर चाबी के लिए ना एक पर्टिकुलर ताला भी होता है, ठीक है। इसी तरह एक डिफरेंट एग्जांपल लेते हैं। जैसे देखो ये हमारे पास क्या रिसेप्टर है, ये ड्रग है, ये इसमें बाइंड नहीं हो रहा ना। बाइंड क्यों नहीं हो रहा, जैसे देखो ये बाइंड नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि इसकी पर्टिकुलर चाबी नहीं है, ठीक है। लॉक की मैकेनिज्म के ऊपर बेस नहीं है। बट क्या हुआ, इसकी जगह हम ये कैप लेते हैं, ठीक है। ये पर्टिकुलर क्या बाइंड हो जा रहा है और जो अपना एक्शन है दे दे रहा है, ठीक है। ये अपना क्या एक्शन दे देता है, इसी को हम बोलते हैं रिसेप्टर। तो नेक्स्ट है एफिकेसी, the ability of a drug to bind. इसमें क्या होता है, जैसे देखो मैंने पहले भी देखा था एग्जाम्पल, अगर रिसेप्टर के साथ जो ड्रग है अच्छी तरह बाइंड होगा देन क्या होगा, जो उसकी एफिकेसी होगी हाई होगी। अगर पार्शियल में बाइंड होता है, जैसे देखो अगर ये स्मॉल वाला जो ड्रग है ना, स्मॉल जो अपना ड्रग है, अगर यहाँ पर तक बाइंड होगा देन जो एफिकेसी क्या होगी, लो होगी। अगर क्या होगा, अगर ये बड़ा वाला ड्रग है, ठीक है, जो अपना लार्ज वाला ड्रग है यहाँ पे जाकर बाइंड हो जाएगा अच्छी तरह, ठीक है, अच्छी तरह बाइंड होगा ना, देन क्या होगा, जो एफिकेसी क्या होगी इसकी हाई होगी, इसी को हम बोलते हैं एफिकेसी। और पोटेंसी का मतलब क्या है, अगर जो ये रिसेप्टर है, ये रिसेप्टर है और ये ड्रग है बाइंड होके अपना वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, उसी को हम बोलते हैं पोटेंसी। तो नेक्स्ट है एंटागोनिस्ट। तो गाइस जो एंटा है, एंटा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एंटी का। एंटी क्या होते हैं, ऑपोजिट होते हैं। ये किसके ऑपोजिट होंगे, एगोनिस्ट के। तो एगोनिस्ट क्या करते थे, जो अपना ड्रग है और जो रिसेप्टर के साथ बाइंड करके रिसेप्टर को एक्टिवेट करते थे, देन जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है दे देते थे। बट क्या करेंगे, ऑपोजिट करेंगे, ठीक है। इसको हम दो टाइप्स में देखेंगे, जैसे देखो दो मेथड के द्वारा देखेंगे, एक होता है कॉम्पिटेटिव, एक होता है नॉन कॉम्पिटेटिव। तो हम पहला देखते हैं कॉम्पिटेटिव में क्या होता है। तो गाइस कॉम्पिटेटिव मतलब आप समझ क्या रहे हो, कॉम्पिटिशन ना। तो जैसे देखो जो ड्रग होंगे और जो रिसेप्टर होंगे, जैसे देखो ये रिसेप्टर है, ये हमारे पास क्या है, बाइंडिंग साइट है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो एगोनिस्ट होंगे और जो अपने एंटागोनिस्ट होंगे दोनों सिमिलर शेप के होंगे, ठीक है। दोनों क्या होंगे, सिमिलर शेप के होंगे। इसमें क्या होता है, दोनों में कॉम्पिटिशन हो रहा होता है, ठीक है। ये बोलता है मैं जाके यहाँ पे टच करूंगा, ये बोलता है मैं जाके यहाँ पे टच करूंगा, ठीक है। दोनों में कंपटीशन हो रहा होता है। तो क्या होता है, जो अपना एंटागोनिस्ट होता है ना, सपोज मान लो जो अपना एंटागोनिस्ट है यहाँ पे जाके अटैच कर जाता है, ठीक है, अटैच कर जाता है। जो अपना एंटागोनिस्ट होते हैं ये हमारा क्या करते हैं, जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है वो नहीं दे पाते हैं। क्यों नहीं दे पाएंगे, जो रिसेप्टर को एक्टिवेट नहीं कर पाते हैं। बट जो अपने एगोनिस्ट होते हैं ना, ये एक्टिवेट कर देते हैं। तो एक्टिवेट करने की वजह से क्या होता है, जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स होता है वो मिल जाता है, ठीक है।
तो गाइस क्या करते हैं, जो अपने एंटागोनिस्ट है ना, यहाँ पे जाके अटैच कर देते हैं, तो यहाँ पे रिस्पॉन्स हमको नहीं मिलता है। कौन सा रिस्पॉन्स? फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स। तो हम क्या करते हैं, जो एगोनिस्ट होता है ना उसकी संख्या बढ़ा देते हैं, ठीक है, हम बोल सकते हैं कंसंट्रेशन बढ़ा देते हैं। तब क्या करते हैं, जो यहाँ से एंटागोनिस्ट होता है ना, यहाँ जाके रिमूव कर जाता है और एगोनिस्ट यहाँ पे जाके चिपक जाता है, ठीक है, या बोल सकते हैं हम अटैच कर जाता है, तो अटैच होकर हमें रिस्पॉन्स मिल जाता है। तो एक जनरल सी एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे देखो हमारे पास क्या है, सपोज मान लो जो एगोनिस्ट हो ना वो आप हो और एंटागोनिस्ट आपका कोई दोस्त है, ठीक है, आपस में आपकी क्या हुई, लड़ाई हो गई है। किस चीज को लेकर लड़ाई हुई है, सपोज मान लो ये कोई बिल्डिंग है या घर है, इस चीज को लेकर लड़ाई हुई है। जो आपका दोस्त है वो कह रहा है मैं यहाँ पे जाके रहूंगा, आप कह रहे हो मैं यहाँ जाके रहूंगा, ठीक है, आपस में क्या कोई लड़ाई होगी है। सपोज मान लो जो आपका दोस्त है ना, आपका दोस्त कौन सा है, यहाँ पे एंटागोनिस्ट है, ठीक है, आपका दोस्त है वहां जाके यहाँ रहने लग गया, ठीक है, जो आपका दोस्त है यहाँ जाके रहने लग गया। Then क्या करोगे आप, आप यार दोस्तों को बुलाओगे कॉल करके, ठीक है। Then क्या करेंगे, आपके दोस्त आएंगे, आएंगे यहाँ पर, ठीक है। Then क्या करेंगे, जो एंटागोनिस्ट है ना आपके दोस्तों को देख के डर जाएगा और यहाँ से भाग जाएगा। जो एगोनिस्ट हो आप हो यहाँ पर जाके रहने लग जाओगे, ठीक है। इस तरह जो अपना एंटागोनिस्ट है यहाँ पर जाके रिसेप्टर बाइंड करके अपना जो फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है वो दे देता है, ठीक है। तो इसकी एग्जांपल हम देखें तो जो अपना मॉर्फिन से अपना बनता है, मॉर्फिन से नैलोक्सोन, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास है नॉन कॉम्पिटेटिव एंटागोनिस्ट। तो गाइस नॉन कॉम्पिटेटिव मतलब आप समझ क्या रहे हो, इसमें कोई कंपटीशन ही नहीं है, तेरे यार का कोई कंपटीशन ही नहीं है, ठीक है। तो जैसे देखो एक डायग्राम है, इसकी हेल्प से समझते हैं। इसमें क्या हो रहा है, जैसे देखो जो अपना रिसेप्टर है ये हमारे पास क्या है, दो बाइंडिंग साइट है, एक अपने पास एंटागोनिस्ट वाली है, एक अपने पास एगोनिस्ट वाली है, ठीक है। जो अपना एंटागोनिस्ट है ना, सपोज मान लो जो अपना रिसेप्टर है, जो अपना एगोनिस्ट है यहाँ पे जाके बाइंड कर दिया, पहले जाके बाइंड कर दिया। जो एगोनिस्ट होते हैं ना वो जाके बाइंड करके जो अपना रिसेप्टर है उसे एक्टिवेट कर देते थे, ठीक है। रिसेप्टर एक्टिवेट करने के बाद जो अपना फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स भी दे देते थे। बट क्या करेंगे, जो अपना एंटागोनिस्ट है ना वो यहाँ पे आके अटैच कर जाएंगे, ठीक है। इसके पास इतनी पावर होती है, इन, इतनी एबिलिटी होती है, अगर ये बाइंड करता है तो क्या कर देता है, वो रिसेप्टर को इनएक्टिव कर देगा, ठीक है। अगर इनएक्टिव करेगा तो क्या होगा, हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसके ऊपर बेस होता है। तो गाइस इसके लिए एग्जाम्पल हमारे पास है डायजेपाम से बिस्कुलिन, ठीक है। तो गाइस I hope आपको समझ आ गया होगा। तो फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं इसका रिप्लाई देने की कोशिश जरूर करूंगा। तो गाइस जो इसके नोट्स हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस प्लीज एक बार जो डिस्क्रिप्शन जरूर विजिट करें, आपको वहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।